ईसलो दोस्तो कैसे हैं आप मैं हूं डोग बिएविर कंसल्टेंट एंड ट्रेनर मुकुल आ रहे हैं दोस्तों डोग ट्रेंडिंग में कम और इस्टे कमांट सबसे इंपोर्टेंट है अगर आपके डोग को यह दो कमांट भी आती हैं तो आपका डोग अल्मोस्ट ट्रेंड ही माना जाएगा. तो दोस्तों आज हम सीखते हैं कैसे सिखाया जाए डोग को कम कमांड? तो दोस्तों कम कमांड सिखाने के लिए सबसे पहले डोग को लीश लगा लीजिए और हाथ में कुछ टीट्स ले लीजिए और उसके बाद उसको डोग को थोड़ी दूर जाके आपने लीश से पुल करना अपनी तरफ और उसको कमांड देनी है कम तो जैसे जिस मुवमेंट वह आपकी तरफ चलने लगे एकदम से उसी मुवमेंट आपने उसको प्रेज करना है गुड गरल गुड बोई जो भी है वह तो उसको प्रेज करना है और जैसे वह आपकी तरफ तक पहुचे तो उस टेम उसको फिर से एक बार से आपको प्रेज करना और एकदम से टीट देनी है को कम गड़ गरल को को गड़ गर दोस्तों जब आपका डोग ऐसे करने लगे तो उसको लिश लगा के छोड़ दीजे चाउत क्षिए जब हो और जिदिए जब व पीजी हो तो अप लिज लगा लिजिए और उस को फिर से वुलाईए आप जब हो बिस्विजależ हो जैसे मी को को बीजिया है मैं बुलाऻों गाना इसको देख है तो देखा दोस्तों आपने इसने सीक्फ लिया तो अब इसको मैं यह बिजी है कहीं पर भी धियान दे रही है लेकिन मैं उसके बुला रहा हूं तो मेरे बुलाने पर यह आ रही है तो आप बस ऐसी प्रैक्टिस कर लीजिए अराम से डोग आपका एक दो सेशन में बहुत अच्छे से कम कमांड सीख लेगा इसके बाद आपको लिश लगाने क कि हां मुझे टीट मिल भी सकते हैं नहीं भी मिल सकते लेकिन वह उसके को हमेशा यह रहेगा कि हां मुझे मिलेगी टीट और आपको के पास आएगा जरूर तो दोस्तों आप इस तरह से कम कमांड सिखाई है थोड़ी सी प्रैक्टिस में डोग बहुत अच्छे से सीख है कि आप कहीं लोग ना बहुत तेज बोलते हैं कम कमांड में काम तैसे आपने इस फ्रॉंक नहीं बोलना अपने पॉलाइटली बोलना है डोग को और जब आप कम बोलें तो इस वर्ड को थोड़ा लंबा करके बोलिए पहले नाम लीजिए इसका जो भी उसका नाम को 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 काम ऐसे डोग फटक से आपके पास आएगा और खुश हो के आएगा एक दम से और आपको दिक्कत नहीं आएगी लेकिन आप अगर जोड़ से चिला के बोलोगे तो डोग आपका आभी रहा हो तो आएगा नहीं आपके पास में तो दोस्तों आप इस तरह थोड़ी सी प् से अब कर दी आए तो शुकुरिया दोस्तों थेंक यू टेक केर बाइबाए